atiq ahmed को यूँ ही नहीं लौटने देगी Uttar Pradesh पुलिस। उमेश पाल हत्याकांड मामले में मांगी रिमांड। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। गैंगस्टर से राजनेता बना atiq ahmed दो दिन से सुर्खियों में है। Uttar Pradesh पुलिस उसे अहमदाबाद के साबरमती सेंट्रल जेल से प्रयागराज लेकर पहुँच गई है। समाजवादी पार्टी के पूर्व सांसद atiq ahmed के खिलाफ सौ से ज्यादा आपराधिक मामले दर्ज हैं और वो दो हज़ार उन्नीस से जेल में बंद है। मंगलवार को उमेश पाल अपहरण मामले में प्रयागराज की एमपी एमएलए कोर्ट का फैसला आना है। इस मामले में अतीक और उसका भाई अशरफ समेत ग्यारह आरोपी हैं। इस बीच mafia atiq ahmed से जुड़ी खबर सामने आई है। यूपी पुलिस ने उमेश पाल हत्याकांड मामले में भी अतीक पर शिकंजा कसने का फुल प्रूफ प्लान तैयार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक यूपी पुलिस अतीक को मंगलवार को कोर्ट में पेशी के बाद वापस साबरमती जेल नहीं भेजना चाहती है, इसीलिए उसने बड़े प्लान पर काम करना शुरू कर दिया है। यूपी पुलिस हाल ही में चौबीस फरवरी को हुए उमेश पाल हत्याकांड में माफिया अतीक से पूछताछ करना चाहती है। इस संबंध में पुलिस ने प्रयागराज की सीजीएम कोर्ट में अर्जी दाखिल की है। पुलिस ने इस याचिका में कोर्ट से उमेश पाल हत्याकांड में पूछताछ को लेकर अनुमति मांगी है। इस याचिका पर आज ही सीजीएम कोर्ट में सुनवाई होनी है। पुलिस ने अर्जी में यह भी बताया है कि माफिया अतीक के खिलाफ अहम सबूत मिले हैं, इसीलिए उससे पूछताछ किया जाना जरूरी है। बता दें कि समाजवादी पार्टी के पूर्व नेता atiq ahmed जून दो हज़ार उन्नीस से साबरमती जेल में बंद है। वो फूलपुर से सांसद भी रहा है। उसे सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर यूपी की जेल से शिफ्ट किया गया था। अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया था कि अतीक को गुजरात में हाई सिक्योरिटी वाली जेल में ट्रांसफर कर दिया जाए। दरअसल तब देवरिया जेल में बंद अतीक पर रियल एस्टेट कारोबारी मोहित जायसवाल के अपहरण और मारपीट का आरोप लगा था। यूपी पुलिस का कहना है कि अतीक हाल ही में उमेश पाल हत्याकांड समेत सौ से ज्यादा आपराधिक केसों में नामजद है। वो चौबीस फरवरी दो हज़ार पाँच में बसपा विधायक राजू पाल की हत्या में मुख्य आरोपी है। राजू की उनके घर में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। हाल में चौबीस फरवरी को राजू पाल हत्याकांड में मुख्य गवाह उमेश पाल की हत्या कर दी गई है। इसमें अतीक और उनके गुर्गों पर वारदात को अंजाम देने का आरोप लगा है। इस केस में यूपी पुलिस लगातार कार्रवाई कर रही है और अतीक और उनके समर्थकों पर शिकंजा कसा जा रहा है। इस बीच atiq ahmed ने मार्च की शुरुआत में सुरक्षा को लेकर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। अतीक ने दावा किया है कि उसे और उसके परिवार को प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी के रूप में झूठा फंसाया गया है और Uttar Pradesh पुलिस द्वारा उसे फर्जी मुठभेड़ में मारा जा सकता है। atiq ahmed ने अपनी याचिका में कहा कि Uttar Pradesh पुलिस उसे अहमदाबाद से प्रयागराज ले जाने के लिए उसकी ट्रांजिट रिमांड और पुलिस रिमांड की मांग कर रही है। अतीक ने आगे कहा, उसे वास्तव में आशंका है कि इस ट्रांजिट अवधि के दौरान उसे खत्म किया जा सकता है। इससे पहले atiq ahmed को प्रयागराज ले जाने के लिए यूपी पुलिस की एक टीम रविवार को गुजरात के अहमदाबाद स्थित साबरमती केंद्रीय कारागार पहुंची। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि उमेश पाल के अपहरण मामले में अतीक आरोपी है। इस केस में अतीक को अट्ठाईस मार्च को कोर्ट में पेश किया जाना है। प्रयागराज की पुलिस आयुक्त रमित शर्मा ने बताया कि प्रयागराज की कोर्ट में मामले में आदेश पारित किया जाना है। सभी अभियुक्त को फैसले की तारीख पर अदालत के समक्ष पेश किया जाएगा और फिर वापस उनके संबंधित जेलों में भेज दिया जाएगा। अतीक पर सौ से ज्यादा केस हैं। प्रयागराज की एमपी एमएलए कोर्ट ने 23 मार्च को सुनवाई पूरी करने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था और अतीक को पेश करने का आदेश दिया था। कोर्ट का 28 मार्च को फैसला आना है। अगर अतीक को दोषी पाया गया और सजा सुनाई गई तो ये पहला केस होगा जिसमें उसे सजा मिलेगी। Bureau report, Trigger Newz.